एक फ़र फिर से सभी का स्वागत है मेरे चलंग क्रिप्टो सिंग पे दोस्तों बात करेंगे बेवी डोज कोईन के बारे में होल्डरस की तो होल्डरस आज की डेट के अगरबाद करें तो 15,24,914 हो चुके है अभी आज की डेट के अंदर होल्डरस में गेंड तो जारी ही है दोस्तो और बताते हैं दोस्तों के मार्केट का ओवराल जो जा लेते हैं तो बी टीसी कोईन अब के हैं मोस्ट ट्रेंड मेम कोईन इन बी एन बी चैनलिस्ट वंटी फॉर्स की अगर बात करें तो बेबी डोज पहले नमबर में पाया गया है 9 मिलियन डोनर का कारोवर्क कर चुका है दोस्तों बेबी डोज जो कि सबसे अच्छी बात है और अगला ट्वीट चल रहा है दोस्तों ओवराल लगवग 25 परसेंट टोटल सप्लाई का बर्न कर दिया है टोटल बेबी डोज ने 4 क्यू ड्रिलियन बेबी डोज हैज बीन जस्ट बर्न के ओशिल पेज पे रोने डाल भी दिया है दोस्तों और वी एसिस केम की रपोर्ट भी डाल दी है तो बड़ी बर्निंग बेबी डोज ने कर दी जैसा कि मैं डेली कह रहा था कि बर्निंग बहुत चल दाएगी आच चुकी है दोस्तों बर्निंग और काफी सफलाई कम हुई है लगवग 40.80 परसेंट तो बेबी डोज तो एक र अगर बर्न रेंग की बात करें तो दोस्तों दूसरे नंबर पर वेवी डोज पाया गया है 45.80 परसेंट इसने सप्लाई टोटल बर्न कर दी है तो आपके सामने है टोटल सप्लाई की है जो 30,518 डोलर की है जो डोकन बर्न होए है और मार्किट कैप की बात करें 308 मिलियन ड दोलर का चल रहा है अभी भी और 44.80 परसेंट पर्न कर चुका है तो टोटल सप्लाई बहुत ज़्यादा कम कर चुका है बेवी डोज लेकिन इस मेने में 109 क्यूट डिलियन सप्लाई बर्न होनी है दोस्तों जो कि अभी 104 क्यूट डिलियन सप्लाई ही बर्न हुई है बड़ इस मेन में 109 क्यूट डिलियन बर्न करने है तो अभी तो चार क्यूट डिलियन ही हुए है तो इस मेन मैंत के अंदर बेवी डोज की सप्लाई बहुत कम होती हुई नजर आ जाएगी अपने को और ट्रेंडिंग की बात करें तो बेवी डोज चमालिस पॉएंट 900 के जो की सबसे बड़ा ट्रेंडिंग में रहा है बेवी डोज री ट्वीट इफ यू बलीब बेवी डोज हैं 100 एक्स प्रोफिट तो बिलकुल देगा दोस्तों 100 एक्स जिस तरीके से सप्लाई कम होई है उस तरीके से इसके अंदर जल्द आपने को गेन भी बड़े लेवल का देखने को मिल जाएगा एक और फिर से ट्रेंडिंग में रहा है बेवी डोज 94% उपर दिखाया गया इसके अंदर दोस्तों लेट्स गेट बेवी डोज टू 5 मिलियन होल्डर्स दिस इयर तो बिलकुल हो सकते हैं दोस्तों 5 मिलियन हो सकते हैं इसके बहुत चल्द और मेट अर्स में भी इंट्री ले चुका है बेवी डोज दोस्तों वो भी सबसे अच्छी बात है टोटल सप्लाई का मैंने आपको पहले बताया था इनोंने पूरी डेटेल के सार बता दिया है अब 24 अर्स में 4.2 ट्रिलियन बेवी डोज बर्न होने थे टोटल 30 दिन के अंदर 109. 9.9 ट्रिलियन बेवी डोज कोईन बर्न और होंगे अभी बड़ी बर्निंग अवेंट आनी शुरू हो चुकी है दोस्तों और वेटिंग वोर बाइनस टू अनौसमेंट बेवी डोज तो दोस्तों अब कनफर्म हो चुका है जिस तरीके से सप्लाई कम होई है तो बर्न बर् हो चुका है पोसिबल अब दोस्तों सप्लाई कम होने जा रही है तो इसी मंत के अंदर जांग लिए मंत के अंदर आपको बाइनस की अनौसमेंट भी मेरे चैलन पर ही आप उस्ताव से पहले देखने को मिलेगी और पूक वेन बाइनस और बड़ी एक्षेंजों पे चुका हूँ किसी ने नहीं देखी तो पिछली वीडियो जाके देख सकते हैं लेकिन अब भी बाइनस पे लिस्टिंग कनफर्म होती हुई नजर आ रही है क्योंकि सप्लाई बेवी डोज ने बहुत बड़ी मत्रा में कम करनी शुरू कर दी है सप्लाई कम होगी तो गेन ज नहीं है सबसे अच्छी जगाई यही है और एक परसेंट के आसपस बूज दिखाई दे रहा है रेंक की बात करें ठाई सो उसकासी है वाज रिस्ट की बात करें तीन लाग उन्चास यहर चार सो पचानमे हो चुकी है ग्राफ की बात करें तो पूरे गा पूरा पे और एल बैंक पे और रेड़ी आप जाके इसको यहां से बाइक कर सकते हैं तो दोस्तो मुझे तो यही लगता है कि आने वारे टैम का सबसे अच्छा किंग बन के दिखाएगा इस साल का क्वें तो बेबी डोज ही रहने वाला है और मुझे पूरी उमीद है दोस्तो कि यह अपने को नेक्स्ट लेवल यहां से बहुत चल देखने को मिल सकते हैं क्योंकि बेबी डोज का फ्यूचर है मुझे तो बहुत ज़्यादा ब्राइट नजर आ रहा है आपको क्या लगता है दोस्तो बेबी डोज क्या कर सकता है इस साल तक 4-0,3-0 किल कर सकता है मुझे तो confirmation ही है लगबग क्योंकि अब burning में मुद्धा था कि burning आए तो आगे next level देखने को मिलेगे तो burning आ चुकी आई तो और बड़ी burning भी आएगी दोस्तो तो next level अपने को यहां से बहुत जल देखने को मिल जाएगा अमीद करते हैं वीडियो को पसंद आई हो दोस्तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सुस्क्राइब करना बिलकुल भी मत बोलें दोस्तो क्योंकि मेरे चैनल पर कोई भी आसी न अवाद